साबिका, MLC, PDP, फिर्दोस टाक साब हमासा मचूद हैं फिर्दोस साब आपने जो ये प्रसवाता की उसमें आपने सिर्फ सवाले निशान लगाया है जो CAG की रिपोर्ट है जिसमें फिनांचिल इर्रेगॉलरिटी जो हैं बताई गई हैं जो महभूबा मुफ्ती के टैनिवर में होई हैं तो आप कैसे सवाले निशान लगा सकते हैं देखे आप ने रिपोर्ट पड़ी है आप ने रिपोर्ट नहीं पड़ी है जिसमें ये कहा गया है कि 21 जो बिजनेस हाउजिस हैं उनके अकाउंट में 21 जो बिजनेस के बीच में ये हुआ है तो मार्च 2018 और 2019 के बीच में किसकी सरकार थी 2014 में जो फलड आया तो उसके बाद जो फिनाशल एसिस्टेंस दिया गया लोगों को उस पे भी जो है सवाले निशान लगाए गये हैं कि वो जो पैसा है वो सही लोगों तक नहीं पहुंचा है देखे आप मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या कि जब 2014 में गवर्मेंट 2015 में गवर्मेंट बनी हमारी गवर्मेंट ने 2,18,000 लोग ऐसे जिनके मकानाद partially, completely, severely damaged हुए 2,18,000 फैमिलीज को हमारी गवर्मेंट ने रिलीफ दिया किसी को साड़े चार लाक मिला, किसी को एक लाक असी हजार मिला किसी को 75,000 मिला, किसी को 16,000 मिला depending upon the severity of damage जो लोगों को हुआ वो CAG की रिपोर्ट में हाईलाइट है कि हमने कैसे उनको रिपोर्ट किया उसके अलावा हमारी गवर्मेंट ने 50,000 बिजनस यूनिट ऐसे थे जिन लोगों को फलट से नुकसान हुआ लेकिन उनकी इंकम 10,000 लाक से नीचे थी और 50 परसंट जो उनका नुकसान हुआ अगर किसी का 5,000,000 रुपय डैमेज हुआ तो उसका 50,000,500 गवर्मेंट ने पे किया ये 50,000 बिजनस ट्रेडर्स ऐसे थे जमो किश्मीर को जिसको गवर्मेंट ने उसके मदद की उसके हलावा 28,000 लोग, 28,000 बिजनस यूनिट ऐसे आइडेंटिफाई हुए जो बड़े बिजनस यूनिट थे और उनका लोन जो है वो बहुत ज़्यादा था और उनका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बन गया था उस पे गवर्मेंट ने कहा कि हम इनका इंटरेस्ट सब्वेंशन करेंगे मतलब जो इनका इंटरेस्ट है वो गवर्मेंट पे करेगी वो 28,000 से ज़्यादा लोग जो है ऐसे इडेंटिफाई हुए इसमें कहीं पे भी गौर्मेंट इसमें सीए जी ने कहीं पे भी इर्रेगुलिटी नहीं कही है हमारी गौर्मेंट के दोरान सीए जी की आप रिपोर्ट पड़े उसमें ये कहा गया कि जमू माइगरेंट को रिलीव दिया गया, 13 करोड रुपए जमू माइगरेंट को रिलीव दिया गया, कोई रेगुर्टी नहीं है, हमारी गौर्मेंट के दोरान जो पाकिस्तान से आए हुए रिफ्यूज थे, वन टाइम सेटलमेंट होनी थी, वो सकीम के लिए 200 करोड पता होगा, एक सकीम जो हमारी गौर्मेंट में लाँच की गई, जन्वरी दोहजार, जन्वरी दोहजार अठारा के बजट सेशन में, उस वक्त के फाइनांस मिनिस्टर जो है एक एश्यूरस देते हैं, जिसको चीफ मिनिस्टर बिजनस इंटरेस्ट रिलीव सकीम कहा गया यह वो लोग थे, जिनको 2014 के फलड में नुकसान नहीं हुआ था, जिनको 2016 के कश्मीर अनरेस्ट में नुकसान हुआ था, उसके लिए दोड़ाइसो जो बिजनस यूनिट्स हैं, वो आइडेंटिफाई हुए कि जिनको डिरेक्ट जो है, नुकसान हुआ, और जिनको बहुत उसके लिए 2018 और 2019, हमारी गवर्मेंट तो जून 2018 में गिर गई, अब फिर ये लोग कौन आइडेंटिफाई हुए, उनको पैसा कहां से गया, और सिर्फ 19 बारोवर्स को 21 करोड रुपै कैसा गया, अब ये जो लिस्ट है, आप भी पढ़ें, आप लिस्ट पढ़ेंगे, थ बात को दो रहा रहे हैं, कि हमारी गवर्मेंट के लिए, जो सबसे बड़ा चैलिंज, 2015 में गवर्मेंट समालने के बाद था, वो ये था कि हम जो फ्लड का नुकसान हुआ है, चाहे वो इंफरस्ट्रक्टर को लेकर हुआ है, चाहे गवर्मेंट प्रॉपर्टी को लेकर प्रिजिज, टूरिस्ट इंफरस्ट्रक्टर, सारा का सारा जो है वो रिकावर कर लिया, सारा का जारा रिस्टूर कर लिया, उसके अलावा दो साल के वक्फे के तहट, हमने जो जिन लोगों को उनके मकान, मकानों को नुक्सान पहुंचा था, हमने डारेक्ट उनके अकाउ में नहीं एवा यह बार बार मीडिया में हाइलाइकर के पहले है रहे है मुझासा ह्मारिमा के लगिम्धा में हुआ है और मुझेत मेड़ें था हम किलियर में डि़ू एक फॉक्यानको आगर यह होगा भी होगाडे जितना बड़ा